Hello everyone, welcome to the student. इस वीडियो में हम देखेंगे ALP Technician के weekly study plan का हम लोग सिक्स्थ वीक का स्टडी प्लान इसमें हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले के जितने भी weekly study plan है पाँच वीक का, सारा आपको प्लेलिस्ट में वहाँ पे अपलोड किया जा चुका है। वो फोल्डर जैसे ही आप ओपन करेंगे, हर एक वीक का स्टडी प्लान और जस्ट उसके नीचे इसका PDF अपलोड किया गया है। जो लोग वीक फाइव तक का स्टडी प्लान फॉलो कर चुके हैं वो अब week 6 का स्टडी प्लान यहाँ पे फॉलो करना शुरू करेंगे। अब देखिए, इसमें इस वीक से मैं छठे वीक से अब मैं शुरू कर रहा हूँ बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग को, अब इसमें मैं इंक्लूड कर रहा हूँ। वीक फाइव तक का सभी लोग जितने भी लोगों ने फॉलो किया है उनको अब एक आइडिया हो गया होगा कि पेपर किस तरह से आ रहा है, क्योंकि हर एक वीक में मैंने दो प्रीवियस ईयर पेपर करने को कहा है और उसके साथ ही साथ हम हर एक चैप्टर को थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ते हुए हम लोग अभी तक आए हैं। तो एक तरह से आपका रूटीन अब बन चुका है। अब हम लोग हर एक वीक में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ों को इंक्लूड करते जाएंगे और अब आपका थोड़ा सा सिलेबस ज़्यादा इंक्लूड होगा हर एक वीक में, तो आपको मेहनत बढ़ानी होगी। तो इस वीक से हम बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का एक छोटा सा चैप्टर इसमें इंक्लूड करेंगे। तो देखिए, इस वीक में हमें क्या कवर करना है। सबसे पहले हमेशा की तरह दो प्रीवियस ईयर पेपर CBT 1 के कवर करने ही करने हैं। अब मैथमेटिक्स में पिछले वीक में हम लोगों ने प्रॉफिट एंड लॉस को कवर किया हुआ था, तो इस वीक में हम लोग डिस्काउंट चैप्टर को कवर करेंगे। इसमें अगर आप 100 क्वेश्चन और कुछ क्वेश्चन अगर कम भी करते हैं तो भी ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ज़्यादा वैरायटी इसमें है नहीं, लेकिन जितने भी टाइप के क्वेश्चन आप करेंगे तो उतना फ़ायदेमंद होगा। तो करीब 100 क्वेश्चन अगर आप करते हैं, जैसे एक से अधिक मल्टीपल डिस्काउंट होता है, जैसे कोई शॉप पे जाता है आदमी तो टेन प्लस फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट, मतलब टेन परसेंट प्लस फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट होगा, तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट कितना होता है। इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही शॉर्ट होते हैं और ये बहुत लेंदी क्वेश्चन ये नहीं रहता है। बाकी फिक्स्ड प्राइस पे जो होता है वो उस पर अगर डिस्काउंट होता है तो कितना होता है, अगर दुकानदार गलत नाप तौल करता है तो उसके द्वारा लाभ या हानि क्या हो रही है उसके द्वारा, तो इस तरह के टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं और भी बहुत से टाइप इसमें है, सारा टाइप लिखेंगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो डिस्काउंट चैप्टर जो भी आप बुक से पढ़ रहे हैं, किरण से पढ़ रहे होंगे, स्पीडी से पढ़ रहे होंगे, या फिर किसी अदर पब्लिकेशन से या किसी अदर किसी सर के बुक से अगर आप पढ़ रहे हैं, किसी टीचर के, तो भी ये चैप्टर अगर आप खोलेंगे तो उसमें कम से कम चार पांच टाइप के, छः टाइप के क्वेश्चन आपको कम से कम मिल जाएंगे देखने को। तो उन सारे टाइप के क्वेश्चन आप करिएगा। सौ क्वेश्चन अगर आप कर लेते हैं तो बहुत है इसमें, और ये चैप्टर छोटा है, प्रॉफिट एंड लॉस से एकदम मिलता जुलता चैप्टर है ये। नेक्स्ट हम लोग रीजनिंग में इस वीक कुछ आसान चैप्टर को इंक्लूड कर रहे हैं, जो कि अगर आप नहीं भी पढ़ेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। बस थोड़ा सा अगर आप इसमें स्पीड बनाना चाहते हैं तो कुछ क्वेश्चन की आप इसमें प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जैसे कि मिरर इमेज हो गया, वाटर इमेज हो गया, पेपर फोल्डिंग से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया, counting of triangle in a given image, कोई जैसे इमेज इस तरह का बना के दे देता है और इस तरह का अगर उसने डायग्राम बना दिया और कह दिया कि इसमें आप कितने ट्रायंगल फाइंड कर पा रहे हैं, तो इस तरह के काउंटिंग के ट्रायंगल भी क्वेश्चन, एक आध क्वेश्चन इस तरह के आ जाते हैं, तो आप इसको कर ले जाएंगे, ठीक है। तो और ये अगर आप नहीं भी पढ़ते हैं तब भी आप काउंट कर लेते हैं, लेकिन हाँ ट्रायंगल काउंट करना, स्क्वायर काउंट करना, इस तरह के ट्रिक से रिलेटेड जो वीडियोस हैं यूट्यूब पे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको सीखने की ज़रूरत है। बाकी मिरर इमेज, वाटर इमेज और पेपर फोल्डिंग आप, मुझे लगता है कि बीस बीस क्वेश्चन अगर आप करेंगे तो आपका एक तरह से पैटर्न हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट है जीके और करंट अफेयर में इस वीक में हमें क्या करना है, अगस्त महीने का कंप्लीट इसमें कवर करना है। जो लोग पढ़ चुके हैं करंट अफेयर अगस्त महीने का, तो अब सितंबर महीना ख़त्म होने वाला है, तो सितंबर का हम लोग करंट अफेयर अगले weekly study plan में कवर करेंगे। तो अगस्त महीने का करंट अफेयर जो लोग कवर कर चुके हैं वो लोग रिवीजन करिएगा, लेकिन अगर किसी कारण से किसी का रह भी गया है तो इस वीक में आप लोग अगस्त का पूरा कंप्लीट कर लीजिएगा, चाहे आप घटना चक्र से पढ़ते हो, रुक्मिणी से पढ़ते हो, इस पी से और या फिर यूट्यूब से किसी टीचर के माध्यम से पढ़ रहे हो जिनका हैंड रिटन नोट्स आपके पास है तो भी बेहतर है। लेकिन आप खुद का नोट्स ज़रूर बनाने की इसमें कोशिश करिएगा, क्योंकि करंट अफेयर बहुत बड़ा सिलेबस होता है। अगर आपका खुद का नोट्स है तो जल्दी उसे रिवीजन करने में आसानी होगी। नेक्स्ट है जनरल नॉलेज में हमें इस वीक में महात्मा गांधी से पर आधारित जो है प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उसको हम इसमें कवर करेंगे। CBT वन के लिए ही ये उतना इंपॉर्टेंट रखता है। CBT 2 में जीके से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आते हैं, अगर एक आध क्वेश्चन किसी में आ जाता है तो बड़ी बात है, लेकिन जनरली जो क्वेश्चन है CBT 1 में आते हैं। तो महात्मा गांधी पर आधारित क्वेश्चन आप देखिएगा ज़रूर, इन पे हर एक, एक पेपर दो पेपर में शिफ्ट में एक आध क्वेश्चन रहता ज़रूर है। तो इसके आधारित जो क्वेश्चन हैं आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे, चाहे तो आप ये गूगल पे भी सर्च करेंगे तो कम से कम पचास साठ क्वेश्चन मिल जाएंगे, उनकी प्रैक्टिस आप करिएगा। बाकी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन में आप देखेंगे तो उसमें भी जो क्वेश्चन आएंगे अगर इनसे रिलेटेड तो आप उसको याद करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है और भारत की आज़ादी में इनका बहुत बड़ा रोल है, तो इस पर क्वेश्चन आना लाजमी है। नेक्स्ट टॉपिक है कि भारत के प्रमुख नृत्य, ये स्टैटिक जीके है तो इसको तो याद करना ही करना है आपको। महत्वपूर्ण कांग्रेस अधिवेशन और अध्यक्ष, ये बहुत ज़रूरी है। आप सारे जो अध्यक्ष हैं कांग्रेस अधिवेशनों में उनको आप याद नहीं रख सकते, तो जो कुछ इंपॉर्टेंट अधिवेशन है, जैसे पहली बार कब स्वतंत्रता की मांग की गई थी, और लाहौर अधिवेशन क्या है, और गांधी जी ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता की है, और कब भीमराव अंबेडकर किस अधिवेशन की अध्यक्षता किया है इन्होंने, तो इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट अधिवेशन हैं जिसके जो साल कौन सा था और कहाँ पे वो हुआ है और उस समय वो अध्यक्ष कौन थे, पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, इस तरह से रिलेटेड जो क्वेश्चन है कांग्रेस पे आधारित वो आपको याद करने हैं, पढ़ लेने हैं। नेक्स्ट है जनरल साइंस। जनरल साइंस में इस वीक में आपको क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी से करीब चैप्टर वन टू थ्री ये तीनों चैप्टर आपको कंप्लीट करने हैं, पढ़ने हैं। अब ये मिलेगा कहाँ पे आपको, जैसे ही आप जिस भी पेड कोर्स में आप ज्वाइन हुए हैं, हर एक पेड कोर्स में आप जैसे ही आप एनसीईआरटी का सेक्शन ओपन करेंगे वहाँ पे क्लास नाइन्थ का जब फोल्डर आप ओपन करेंगे तो वहाँ पे चैप्टर वन, टू और थ्री ये तीनों चैप्टर मैंने खुद से पढ़ के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको अंडरलाइन कर दिया है। तो वो PDF अगर आप वहाँ पे Download करेंगे आपके मोबाइल में भी वो Download हो जाएगा, आप अलग से Download करके अपने डिवाइस में स्टोर कर सकते हैं। तो आप वहाँ से Download कर लीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। आप चाहे पेड हों चाहे नहीं पेड हों, अगर कोई आपका दोस्त पढ़ना चाहता है तो उसको एप्लीकेशन Download करके आप बोल सकते हैं कि वो वहाँ से वो PDF खुद भी Download कर लेंगे, वो बिल्कुल फ्री है सभी के लिए। तो वहाँ से Download करिए, जो इंपॉर्टेंट अंडरलाइंस हैं वो उसको आप खुद से पढ़िए, चाहे तो आप नोट्स बना सकते हैं। सारी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं है, जितने भी मैंने अंडरलाइन किया है वो मैंने इसलिए अंडरलाइन कर दिया है कि कम से कम ये पॉइंट आप ज़रूर पढ़ के रखिएगा, और उसमें से जो चीज़ आपको डाटा इंपॉर्टेंट लगता है कि ये मुझे याद नहीं होगा और एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो उसको आप चाहे तो लिख सकते हैं। तो वो PDF आप एक, दो और तीन, तीन चैप्टर का आप ज़रूर पढ़िएगा जीएस का। अब हम इसमें से क्या करने वाले हैं, प्रीवियस ईयर एग्जाम में एक चीज़ और आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, सौ क्वेश्चन तो आपको रीडिंग करनी ही करनी है जनरल साइंस से। सौ क्वेश्चन हर एक वीक में इसलिए दे रहा हूँ कि कम से कम आपके एग्जाम तक कम से कम एक हज़ार क्वेश्चन तक का रीडिंग आप कर लें। अगर एक हज़ार कर लेते हैं तो आप उसको एक बार रिवाइज कर लें। आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी एक हूबहू क्वेश्चन अगर फंस जाएगा तो भी आपको फ़ायदा ही होगा। एन सी ई आर टी तो आपको बहुत अपने आपको स्ट्रॉन्ग करने के लिए तो पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन में भी बहुत ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो हूबहू आपके एग्जाम में फंसेंगे, तो वो चीज़ भी आपको साथ में लेकर के चलनी है। अब हम लोग बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग जो week 6 से हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं, उसमें जो पहला चैप्टर रहेगा यूनिट एंड डायमेंशन। यूनिट और मेजरमेंट को पढ़ना है विथ डायमेंशनल फार्मूला। कई लोग डायमेंशनल फार्मूला नहीं निकाल पाते हैं, जनरली एग्जाम में नहीं आता है, लेकिन आप इससे रिलेटेड एक वीडियो जरूर देख लीजिएगा, कोई एक क्वेश्चन आ जाएगा अगर जो, तो बहुत ही सिंपल होता है डायमेंशनल फार्मूला निकालना। और यूनिट जो होती है बेसिक यूनिट है, उसी पे डायमेंशनल फार्मूला बने रहते हैं और उसको यूज कर करके वर्क का जो डायमेंशनल फार्मूला है, एनर्जी का जो है, वो सब सेम रहता है। तो आप बेसिक बेसिक जब आप डायमेंशनल फार्मूला निकाल लेंगे तो किसी बड़े क्वेश्चन का फार्मूले का भी डायमेंशनल फार्मूला आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो इससे रिलेटेड यूट्यूब पे वीडियो एक वीडियो जरूर देख लीजिएगा जिसमें डिटेल में बताया गया हो डायमेंशनल फार्मूला कैसे निकाला जाता है। बहुत आसान टॉपिक है ये। एक बात, इस चैप्टर में सिर्फ एक पेज का ही नोट्स बनाने की कोशिश करिएगा, बहुत ज़्यादा हो गया तो दो पेज का, इससे ज़्यादा नोट्स मत बनाइएगा, एक पन्ने से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो एक पेज में या फिर दो पेज में आप इसका नोट्स बनाइएगा। इस वीक में जो आपको कवर करना था मैंने यहाँ पे बता दिया, इसका PDF जस्ट आपको वीडियो के नीचे आपको दे दिया जाएगा, वहाँ से आप Download कर लीजिएगा, बार बार आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट weekly study plan में। Thank you, all the best.